Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 21st of December 2023. तो गाइस आज है तारीख 21 दिसंबर 2023 और है थर्सडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम। वहां पे जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो आप लोगों को इंस्टाग्राम पर भी जाना होगा। वहाँ पे जाके फिर से लिखना है Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा, जहाँ पे ऑलरेडी 14,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। ना हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है सुल्तानपुर नेशनल पार्क को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2008 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, भारत ने नीचे ऑप्शन में दिए गए देशों में से कौन से देश से Barak anti missile defence system को परचेज किया है? Option number A Israel, B France, C Russia या फिर डी यूएसए। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर आप लोगों को इसका आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसका करेक्ट आंसर डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों आज का डिस्कशन थोड़ा धीरे धीरे करके चलेंगे। आज सर में बहुत तेज़ दर्द है और <laughs> कल रात से है, तो मैंने सोचा था आज मैं वीडियो ना लेके आऊँ, लेकिन फिर यार सोचा ऐसा ना हो तो ही अच्छा है, मतलब कोई भी दिन स्किप ना हो तो बढ़िया है, है ना, मतलब अपनी जो कंसिस्टेंसी है वो मेंटेन रहेगी। तो थोड़ा स्लोली पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे तो उन आर्टिकल्स को छोड़ना भी बनता नहीं था, ठीक है, तो उनको कवर करना ज़रूरी है। अच्छे से पूरे डिस्कशन को सुनना, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जहां से UPSC ऑलरेडी मेंस में प्रीलिम्स में सवाल पूछ चुका है। इस चक्कर में दोस्तों वीडियो स्किप करना बनता नहीं था, चाहे कुछ भी हो। चलिए सबसे पहला आर्टिकल टेलीकॉम बिल 2023 के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो आज का थंबनेल भी इसी को लेकर मेंशन किया गया है। आपको पता होना चाहिए इस बिल की चर्चा पिछले दो दिनों से बहुत ज़्यादा हुई है। ये आर्टिकल हमारे पेज नंबर 14 पर जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बात यहाँ पर यह की जा रही है कि हमारे पास में ऑलरेडी एक बहुत पुराना कानून था, 138 साल पुराना कानून, जिसका नाम है टेलीग्राफ एक्ट।
ठीक है, तो उसी टेलीग्राफ एक्ट को दोस्तों रिप्लेस किया गया है, ख़त्म करके एक नया टेलीकॉम बिल 2023 लाया गया है और लोकसभा ने इस बिल को पास भी कर दिया है, जिस वजह से यहाँ पर ये जो न्यूज़ है वो चर्चा में आपको देखने को मिल जाती है। तो क्या है टेलीकॉम बिल 2023, इसके अंदर क्या-क्या नई नई चीज़ें ऐड की गई हैं, कैसे ये काम करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या रोल होने वाला है, हर एक प्रोविजंस को यहाँ पे डिस्कस किया गया है। एक एक करके सभी एस्पेक्ट्स में आपको दोस्तों बताने वाला हूँ। ठीक है, तो 18 दिसंबर को ये बिल प्रेजेंट किया गया था हमारे लोकसभा के अंदर में। अब यहाँ पे इसको प्रेजेंट किया जाएगा राज्यसभा में, ताकि यहाँ पे भी आराम से पास हो जाए और यहाँ से पास होते ही ये प्रॉपर एक कानून बन जाएगा, एक्ट बन जाएगा। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। अब समझते हैं ये जो बिल है ये क्या है। तो न्यूज़ आप समझ चुके हो, सरकार ने टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 को लोकसभा में इंट्रोड्यूस कर दिया और इस बिल की मांग है कि जो हमारे पुराने पुराने एक्ट हैं, जैसे Indian telegraph act 1885, Indian wireless telegraphy act 1933, telegraphy wires unlawful possession act 1950, इन सबको ख़त्म किया जाए। इसके बजाय एक नया कानून होगा टेलीकम्युनिकेशन एक्ट 2023। समझ गए? तो इतना ही नहीं दोस्तों, इस बिल में ये तो मांग है कि ये सब पुराने वाले लॉज को हटाया जाएगा, इसके साथ साथ जो हमारी टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री है इसको पूरी तरह से रेगुलेट करने के लिए हमारे पास में एक बॉडी है जिसको बोलते हैं TRAI, telecom regulatory authority of India. Telecom sector क्या है? जो जितने भी सिम कार्ड्स की कंपनी है हमारी, एयरटेल, जियो है ना, वोडाफोन, ये सब दोस्तों यहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर्स के अंदर ही आने वाली कंपनियां हैं। ठीक है, जो आप यहाँ पे सर्विस लेते हो उनसे। अब बात यहाँ पर यह है कि इनको रेगुलेट करने के लिए इनके ऊपर एक बॉडी है, telecom regulatory authority of India. तो इस बॉडी को बनाया गया था, इस इस बॉडी को एक एक्ट के माध्यम से बनाया गया था, ये 1997 का कानून था। अब दोस्तों इस वाले कानून में भी बदलाव किया गया है, इसको पूरा हटाया नहीं गया, इसमें कुछ चेंजेस हुए हैं और ये सारे चीज़ें केवल और केवल एक बिल करता हुआ नजर आ रहा है जो कि लोकसभा में पास हो चुका है, अब राज्यसभा में प्रेजेंट किया जाएगा। ठीक है, तो ये न्यूज़ पक्की हो गई। अब आते हैं बेसिक्स के ऊपर में। आखिरकार ये जो टेलीकम्युनिकेशन बिल है 2023 का, इसके मेन प्रोविजंस क्या हैं, क्या प्रावधान इसके अंदर में बताए जा रहे हैं। सबसे पहला, authorisation for telecom related activity, इसको ध्यान से सुनना। क्या है कि अभी अगर आपको जैसे टेलीकम्युनिकेशन सर्विस मिलती है, ठीक है, टेलीकम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइड करवाई जाएगी, जो ये कंपनी प्रोवाइड करवाएंगी, इसको, इस सर्विस को एस्टेब्लिश करना, इसको ऑपरेट करना, मेंटेन करना या टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क को और आगे बढ़ाना है, अगर ये सारे काम करने हैं तो इसके लिए हमारी केंद्र सरकार से सबसे पहले अप्रूवल लेना होगा, एक प्रायर ऑथराइजेशन लेना होगा सेंट्रल गवर्नमेंट से, देन उसके बाद ही ये सारे काम ये टेलीकम्युनिकेशन से रिलेटेड हो पाएंगे। समझ गए? पहली चीज़ तो या पहला प्रोविज़न ये हो गया। और अभी भी टेलीकम्युनिकेशन जो भी कंपनीज हैं जिनके पास में लाइसेंस है, वो मतलब उनका जितना भी पीरियड है, जितने पीरियड तक लाइसेंस वैलिड है वो चलता रहेगा, और जिनके लाइसेंस में पीरियड नहीं स्पेसिफाई किया गया है तो उनका लाइसेंस पाँच साल तक वैलिड रहेगा।
ठीक है, ये बात यहाँ पर आपको क्लियर हुई। दूसरी चीज़ दोस्तों, असाइनमेंट ऑफ स्पेक्ट्रम। अब ये पहले स्पेक्ट्रम क्या होता है वो समझते हैं। जैसे आपने टावर देखा, अब इस टावर से बहुत सारे नेटवर्क्स निकल रहे होते हैं। आपका जो मोबाइल फ़ोन कनेक्ट होता है वो इसी टावर के नेटवर्क से कनेक्ट होकर चल रहा होता है, सबको पता है। इसी नेटवर्क को आप यहाँ पे स्पेक्ट्रम बोल सकते हो सिंपल सी भाषा में अगर हम देखें तो, ठीक है। अब ये क्या होता है, ये जो स्पेक्ट्रम्स होती हैं दोस्तों, ये सब ये एयरटेल के अंदर में, वोडाफोन के अंदर में, आइडिया के अंडर में, इन सब के अंडर में आती है। ये आती कैसे है? और ये कंपनियां भी सरकार से दोस्तों इस स्पेक्ट्रम को परचेज करती हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट से क्या करती हैं, गवर्नमेंट हमारी इन स्पेक्ट्रम की नीलामी करती हैं, ऑक्शनिंग करवाती हैं, और उस ऑक्शन के अंदर में ये कंपनियां बैठी होती हैं, वो यहाँ पर बोली लगाती हैं कि भाई इस रेंज की स्पेक्ट्रम मेरी, इतना रुपया। तो इस तरह का यहाँ पर रेंज लगता है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये जो स्पेक्ट्रम है ये इन कंपनीज के अंडर में आती हैं। देन उसके बाद ये जो स्पेक्ट्रम है ये आपके मोबाइल फ़ोन तक पहुँचाने के लिए, आपके घर तक पहुँचाने के लिए ये जो एयरटेल और बाकी सारी कंपनीज हैं वो रिस्पॉन्सिबल होती हैं। तो स्पेक्ट्रम का असाइनमेंट आपको समझ में आया। तो स्पेक्ट्रम कैसे दिया जाता है? ऑक्शनिंग के माध्यम से। तो ये बोला जा रहा है ठीक है, अभी भी स्पेक्ट्रम की ऑक्शनिंग होगी, लेकिन कुछ ऐसे यूजेस है जहाँ पर नीलामी का कोई रोल नहीं होगा। कुछ ऐसे पर्पस भी हैं जैसे कि यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी हो गया, डिफेंस के पर्पस के लिए, disaster management, weather forecasting, transport, satellite service के लिए, DTH, satellite telephony, BSNL, MTNL, public broadcasting services, ठीक है। तो ये कुछ पर्पस यहाँ पर ऐड करे गए हैं, समझ गए। तो कहने का मतलब है जो ऑक्शनिंग है, ये जो स्पेक्ट्रम की ऑक्शनिंग अभी भी होगी, लेकिन कुछ स्पेसिफिक यूजेस के लिए नहीं होगी, बाकी सबके लिए ऑक्शनिंग की जाएगी, नीलामी की जाएगी। और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पावर है कि वो इन ऑक्शनिंग को वापस से चेंज कर सकें, इसका कुछ और पर्पस ऐड करना है या इसमें से हटाना है तो वो ऐड कर सकते हैं, हटा सकते हैं, समझ गए। ये सारी पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में। अगेन सेंट्रल गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा रोल यहाँ पर आ रहा है। इतना ही नहीं, अब मान लो कोई टेलीकॉम कंपनी है जो कि यहाँ पर लॉस में चली जा रही है, अब वो सोच रहे हैं कंपनी बंद कर दें, तो स्पेक्ट्रम सरेंडर करने की भी, भी जो परमिशन है वो सेंट्रल गवर्नमेंट से लेनी पड़ेगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में ये भी पावर है कि वो स्पेक्ट्रम की शेयरिंग, ट्रेडिंग, लीजिंग, सरेंडर जो भी है उसको लेकर यहाँ पे परमिशन दें। ये भी यहाँ पर दोस्तों एक प्रोविजन है हमारे से टेलीकॉम बिल का। तीसरा प्रोविजन इंटरेस्टिंग है, वो है सैटेलाइट इंटरनेट अलॉटमेंट्स, इंपॉर्टेंट। ये जो बिल है इसने एक नया प्रोविजन ऐड कर दिया है कि जो स्पेक्ट्रम होगा वो हम सैटेलाइट इंटरनेट प्रोवाइडर्स को भी प्रोवाइड करवाएंगे। कहने का मतलब है अभी तक आप इंटरनेट वगैरह कैसे चलाते हो, आपके आसपास घर के आसपास कोई टावर होगा, है ना, उसी के माध्यम से जो ये वेव्स हैं वहीं से इंटरनेट चलता है। ये कंपनीज आपको प्रोवाइड करवाती हैं, स्पेसिफिक जो इनकी प्लान्स होते हैं उसको आप परचेज करते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या ये नेटवर्क वाला जो इंटरनेट होता है टावर वाला, ये सभी जगह पर चलता है? सभी जगह पर फिर भी नहीं चल पाता है। आजकल फैसिलिटीज़ वैसे काफ़ी इंप्रूव हो चुकी हैं, ठीक है। अब मान लो आप कोई अकेले टापू पर हो, है ना, आइलैंड पर हो, वहाँ पे चल जाएगा? नहीं चल पाएगा। तो ऐसी जगहों पर भी इंटरनेट पहुंचाने के लिए एक नया सिस्टम है, वो है सैटेलाइट इंटरनेट प्रोवाइडर्स। ये नए लोग आ चुके हैं मार्केट में। ये क्या कर रहे हैं, इनकी सैटेलाइट है अंतरिक्ष में, उस सैटेलाइट से आपको ये इंटरनेट देते हैं। तो आप दुनिया में किसी भी कोने पर हो, वो इंटरनेट चलेगा, फास्ट इंटरनेट चलेगा, क्योंकि वो सीधा सैटेलाइट से कनेक्ट होकर आ रहा है।
और ये सैटेलाइट इंटरनेट प्रोवाइडर में एक कंपनी है वन वेब, जिसको भारती एयरटेल ने सपोर्ट किया हुआ है, भारती ने सपोर्ट किया हुआ है। उसके अलावा अमेरिका में कई सारी कंपनीज है, यूएस बेस्ड कंपनीज की बात करेंगे तो स्पेस एक्स का स्टारलिंक, वही इलॉन मस्क की कंपनी है स्टारलिंक, समझ गए। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो बिल है इन्होंने इसमें एक प्रोविजन और ऐड कर दिया है, क्या कि ये जो स्पेक्ट्रम है यानी कि जो नेटवर्क है वो इन वाली कंपनीज के लिए भी अलॉट करेंगे, इनको भी यहाँ पर देंगे कि अगर कोई सैटेलाइट इंटरनेट प्रोवाइडर्स को स्पेक्ट्रम चाहिए होगा तो वो भी यहाँ पे गवर्नमेंट से ले सकते हैं। क्लियर। एक और यहाँ पर प्रोविजन है वो है power of interception and search. ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब मान लो यहाँ पे दो व्यक्ति आपस में बातचीत कर रहे हो, आप हो मैं हूँ या कोई भी यहाँ पर आपस में बातचीत कर रहे हैं, मैसेज करके आपस में कोई डिस्कशन चल रहा है दो पर्सन या दो पर्सन से ज़्यादा के बीच में। अब होगा क्या, अगर मान लो वो मैसेज कहीं ना कहीं ऐसा है जो कि देश के खिलाफ में जा रहा है, जैसे कि हमारी इससे पब्लिक सेफ्टी को खतरा हो सकता है, पब्लिक इमरजेंसी का इशू यहाँ पर बन सकता है, है ना, स्टेट की सिक्योरिटी का इशू बन सकता है। तो अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम्स निकल कर आ रहा है किसी स्पेसिफिक ग्राउंड पर कि यहाँ ये दिक्कत पैदा कर सकते हैं, तो दोस्तों उस केस में उनके जो मैसेजेस होंगे वो यहाँ पर मॉनिटर करे जा सकते हैं, उनको देखा जा सकता है और ब्लॉक भी किया जा सकता है कुछ सर्टेन ग्राउंड्स के ऊपर में, ताकि यहाँ पर एक सिक्योरिटी को मेंटेन करके रखें, पीस को मेंटेन करके रख सकें। समझ गए। तो ये जो ऑफेंस है इसको रोकने के लिए यहाँ पर दोस्तों सबसे बड़ा काम यह है, इंटरसेप्शन और सर्च की पावर भी यहाँ पर ऐड कर दी गई है। तो ये भी टेलीकॉम बिल के अंदर में। फिर एक और चीज़ है, telecom services may be suspended on similar grounds. कहने का मतलब है कि भाई यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति इस प्रकार की हरकतें कर भी रहा है, अब आपस में डिस्कशंस कर रहे हैं जो कि यहाँ पर एक सिक्योरिटी को खतरा पहुँचा सकते हैं, तो उन मैसेजेस को ब्लॉक करके उनकी टेलीकॉम सर्विसेज हैं वो सस्पेंड भी की जा सकती हैं। ठीक है, तो सरकार इस प्रकार का एक स्टेप भी उठा सकती है। क्लियर हो गया? ये बात ध्यान में रखना, जब भी बात आएगी पब्लिक इमरजेंसी की और पब्लिक सेफ्टी की, तो यहाँ पे उनको सस्पेंड, उनकी टेलीकॉम सर्विसेज सस्पेंड करने की पावर्स भी हमको मिल जाती है। इतना ही नहीं, एक ऑफिसर जो कि गवर्नमेंट की साइड का होगा वो यहाँ पर इनके घर पे तहकीकात भी कर सकता है, इनके व्हीकल्स को भी यहाँ पर सर्च कर सकता है। ठीक है, क्लियर हो गया। नव आगे आते हैं। देन उसके बाद में एक और पावर आती है, power to specify standards. Central government के पास में पावर है कि अगर कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस इसका जो कुछ स्टैंडर्ड सेट करना है तो वो यहाँ पर वो कर सकते हैं, प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। इन टेलीकॉम इक्विपमेंट के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, नेटवर्क के लिए, सर्विसेज के लिए कोई भी काम करना है, इनका मूल्यांकन करना है, इवैल्यूएशन करना है, ये सारी पावर्स सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में है। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। फिर उसके बाद में प्रोटेक्शन ऑफ यूजर्स, जो हम लोग इन टेलीकॉम सर्विसेज का यूज़ कर रहे हैं, हमारी सुरक्षा के लिए भी काफ़ी सारी चीज़ें सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस बिल में ऐड कर रखी है।
तो केंद्र सरकार यहाँ पे कुछ और नए तौर तरीके प्रोवाइड करवाएगी जिससे कि जो यूज़र्स हैं उनकी सुरक्षा की जा सके। ठीक है, जैसे यहाँ पर आ, कह सकते हो do not disturb register registration, ये भी आपको मिलेगा। प्लस यहाँ पे आपके पास में एक तरीका होगा कि आप जैसे कोई यूज़र है, है ना, उसको कोई खतरा लग रहा है तो वो मालवेयर या कोई स्पेसिफाइड मैसेजेस का कह सकते हो उसको रिपोर्ट कर सके, उसके पास में रिपोर्ट करने की पावर होगी। इतना ही नहीं, बायोमेट्रिक ऑथेंटिफिकेशन भी होगा, ये मैंडेटरी होगा टेलीकॉम कस्टमर्स के लिए। अगर मान लो कोई स्पैम कॉल है, स्पैम मैसेज है, तो उसके लिए यहाँ पर बायोमेट्रिक ऑथेंटिफिकेशन करना ज़रूरी है। फिर उसके बाद में एक और चीज़ है, यहाँ पे जो टेलीकॉम सर्विसेज है प्रोवाइड करवाने वाली जो कंपनियां हैं, इनको एक ऑनलाइन बॉडी बनानी होगी, ऑनलाइन मैकेनिज्म सेट करना होगा, ताकि आप मैं जो भी हम लोग यहाँ पे इन सर्विसेज का यूज़ कर रहे हैं अपनी प्रॉब्लम्स को वहाँ पे रजिस्टर कर सकें और उन प्रॉब्लम्स का तुरंत छुटकारा पा सकें। इसके लिए भी यहाँ पे टेलीकॉम बिल के अंदर में ये सारे प्रोविजंस ऐड करे गए हैं। फिर बात है ट्राई के अपॉइंटमेंट की। यहाँ पर एक और चीज़ इस बिल में, जो telecom regulatory authority of India है, जो आज के समय पर इन सभी टेलीकॉम कंपनीज को रेगुलेट करता है, इसके अंदर में कुछ चेयरपर्सन्स होते हैं। ठीक है, ये ध्यान में रखना है, चेयरपर्सन के साथ साथ इसके मेंबर्स भी होते हैं, तो उनका अपॉइंटमेंट के अंदर भी कुछ बदलाव करने की बात की है। इस बिल ने बोला है कि हम ट्राई एक्ट के अंदर अमेंड करेंगे, इसके अंदर कुछ संशोधन करेंगे, बदलाव करेंगे, और ये कहेंगे कि मतलब एटलीस्ट जो भी व्यक्ति इस बॉडी के चेयरपर्सन की जगह पर बैठेगा, इस पद पर बैठेगा, तो कम से कम उसे 30 साल का एक प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए। ये चीज़ यहाँ पर ऐड की जा रही है। और अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर इस बॉडी का मेंबर बनता है, उसको मेंबर की तरह सर्व करना है, तो उसे कम से कम कम से कम 25 साल का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए। फिर उसके बाद एक और चीज़ ऐड की गई है, वह है डिजिटल भारत निधि। आपको पता होना चाहिए आज के समय पर एक फंड बना हुआ है जिसको बोलते हैं USOF, that is universal service obligation fund. इस फंड को 1885 के कानून के तहत बनाया गया था, ठीक है, ताकि यहाँ पर क्या कर सकें, ये जो फंड है ये सपोर्ट कर सके टेलीकॉम सेक्टर्स को, और स्पेशली यहाँ पे कुछ पैसा इकट्ठा किया जाता है इस फंड में, ताकि कोई ऐसे एरिया हैं जहाँ पर प्रॉपर टेलीकॉम सर्विसेज नहीं पहुँच पा रही हैं, उस एरिया में ये सर्विसेज पहुँचाई जा सकें। इसलिए USOF fund को बनाया गया। नाउ इस फंड का नाम बदल दिया गया है, प्रोविजन सेम है, नाम बदल दिया गया है। क्या है अब डिजिटल भारत निधि के इस नाम से हम इसको जानेंगे। ये जो फंड है इसका फर्दर और खर्चा होगा, इसका यूज रिसर्च डेवलपमेंट और बाकी सारे एस्पेक्ट्स में भी किया जाएगा। फिर अभी तक डिस्कशन चल रहे थे कि जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स होते हैं, ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म, जिसमें नेटफ्लिक्स और ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है, इसमें व्हाट्सएप और टेलीग्राम को इंक्लूड करने की बात की गई थी। कहने का मतलब था कि जो ट्राई नाम की बॉडी है दोस्तों, इसी के अंडर में व्हाट्सएप और टेलीग्राम लाने की बातचीत की जा रही थी इन ओटीटी ऐप्स को। लेकिन अब यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है, बोल दिया गया है कि जो ओटीटी ऐप की सर्विसेज हैं ये सब ट्राई के अंडर में नहीं आएंगी, ठीक है। ये टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज की डेफिनेशन से अलग है, ओटीटी अलग है, टेलीकम्युनिकेशन अलग है। तो व्हाट्सएप और टेलीग्राम के लिए एक कह सकते हो बहुत रिलीफ मिल चुका है, अब इनके ऊपर कोई ऐसा चार्ज वगैरह नहीं लगेगा, ये फ्रीली काम कर सकते हैं जैसा अभी कर रहे हैं।
गवर्नमेंट ने यहाँ पर इस बिल में रखा है कि जो ministry of electronics and IT होंगे, ये यहाँ पर ओटीटी ऐप्स को रेगुलेट करेंगे, ना कि टेलीकम्युनिकेशन की रेगुलेटरी बॉडी। ठीक है, तो ओटीटी ऐप्स को रेगुलेट कौन करेगा? Ministry of electronics and IT, ये बोला जा रहा है। और इनको रेगुलेट किया जाएगा डिजिटल इंडिया एक्ट के माध्यम से। तो टेलीकॉम बिल में इनका कोई रोल नहीं है, ये चीज़ यहाँ पे है, जो कि कहीं ना कहीं व्हाट्सएप टेलीग्राम के लिए एक रिलीफ वाला मुद्दा है, उनको यहाँ पे आराम मिल चुका होगा। नाउ अब यहाँ पे इसी टेलीकॉम सेक्टर से संबंधित कोई अपराध होता है, ऑफेंसेस होती हैं, तो वो अपराध क्या है, उस अपराध पर सज़ा क्या है और पेनल्टी कितनी है, वो भी यहाँ पर बताया गया है। ये जो बिल है, इस बिल के अंदर में कुछ क्रिमिनल और सिविल ऑफेंसेस को यहाँ पे स्पेसिफाई किया गया है, बताया गया है। जैसे कि जो टेलीकॉम सर्विसेज हैं, अगर कोई टेलीकॉम सर्विस यूज़ कर रहा है या कोई प्रोवाइड करवा रहा है बिना किसी अप्रूवल के, क्योंकि मैंने बोला ना सरकारी अप्रूवल लेना ज़रूरी है, स्टार्टिंग में पहला पॉइंट यही पड़ा था। अब बिना किसी अप्रूवल के यहाँ पर ये काम कर रहा है, अवैध तरीके से कर रहा है, तो दोस्तों ये पनिशेबल ऑफेंस है। इससे यहाँ पर जो पनिशमेंट है वो तीन साल का जेल हो सकती है या फिर फाइन हो सकता है अप टू टू करोड़ रुपीज़, दो करोड़ रुपए का फाइन या फिर जेल और फाइन दोनों हो सकती है, जो जो भी कंपनी इस प्रकार की हरकत कर रही होगी। या फिर जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं अप्रूवल लेने की, अगर यहाँ पे कहीं ना कहीं वो टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ में कोई घोटाला किया जा रहा है, छेड़छाड़ की जा रही है, तो वो जो छेड़छाड़ करना है वो भी एक अपराध है। सिविल पेनल्टी को लेकर पाँच करोड़ तक की पेनल्टी लगाई जा सकती है उस कंपनी के ऊपर। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर कोई यहाँ पर अनऑथराइज इक्विपमेंट या अनऑथराइज नेटवर्क का यूज़ कर रहा है, अनऑथराइज सर्विस का यूज़ कर रहा है जिसका कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं हुआ है, तो दोस्तों वो भी एक पनिशेबल ऑफेंस है। यहाँ पे दस लाख रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। यह इसके ऑफेंसेस और पेनल्टीज को लेकर बात की गई है इस बिल के अंदर में। फिर बात है एडजुडिकेशन प्रोसेस। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, यहीं पर एक एडजुकेटिंग ऑफिसर को अपॉइंट करेगी, एक ऐसा व्यक्ति जो कि क्या करेगा, जितने भी अपराध होंगे दोस्तों इनकी इंक्वायरी करने का काम करेगा, इनके अगेंस्ट में ऑर्डर पास करने का काम करेगा इस बिल के तहत। लेकिन ये जो ऑफिसर चुना जाएगा, इसको अपॉइंट किया जाएगा, वो कम से कम जॉइंट सेक्रेटरी तक की रैंक का होना चाहिए, या इससे अबव रैंक चलेगा, इससे नीचे वाला नहीं चलेगा। और जो भी एजुकेटिंग ऑफिसर होगा, जो भी इन केसेस को देख रहा होगा, इसके जो भी ऑर्डर्स होंगे उन ऑर्डर्स को अपील करने के लिए भी प्रोविजन है। अगर मान लो कोई व्यक्ति के खिलाफ इसने ऑर्डर पास किया तो उस व्यक्ति को भी चांस मिलना चाहिए अपना मुद्दा रखने का, तो वो व्यक्ति अपील कर सकता है इस ऑर्डर को। कहां पर? डेजिग्नेटेड अपील्स कमेटी के अंदर में तीस दिन के अंदर अंदर अपील करने की पावर दी गई है। अब सपोज यहाँ पे कह सकते हो कमेटी ने भी इसके खिलाफ डिसीजन दे दिया, कमेटी ने भी यहाँ पर ऑर्डर सुना दिया, तो कमेटी के अगेंस्ट भी ऑर्डर करने की पावर है। तो कमेटी के अगेंस्ट भी अपील करने की पावर कहाँ पे मिल जाती है? अगर मान लो कमेटी ने भी कोई ऐसा ऑर्डर दे दिया, अब वो भी कोई व्यक्ति अपील करना चाहता है आगे, तो कमेटी के अगेंस्ट में अगर अपील करनी है तो वो फाइल की जाएगी telecom disputes settlement and appellate tribunal के अंदर में। ये भी कोर्ट की तरह ही काम करती है, तो तीस दिन में यहाँ पे अपील करनी होगी।
तो ये पूरा प्रोसेस यहाँ पर हमको नजर आ रहा है। सारी चीज़ें इस बिल के अंदर में मेंशन कर दी गई हैं। I hope दोस्तों आपको बढ़िया तरीके से पूरा का पूरा मैटर क्लियर हो चुका है कि टेलीकम्युनिकेशन बिल क्या है, इसके मेन प्रोविजंस क्या हैं। काफ़ी दिनों से चर्चाओं में आ रहा था, अब एक एक करके सभी एस्पेक्ट्स मैंने यहाँ पर डिस्कस किए। अब थोड़ा सा यहाँ पे बेसिक डेटा भी जान लेते हैं, हमारे प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। हमारे देश का जो ये पूरा दूरसंचार विभाग है, टेलीकॉम सेक्टर है, इसका स्थिति कहाँ पर स्टैंड करती है। इंडिया की जो टेलीकॉम इंडस्ट्री है दोस्तों, ये दुनिया की सेकेंड लार्जेस्ट है पूरे दुनिया में। यहाँ पे इंडिया में कम से कम जो सब्सक्राइबर हैं इन इंडस्ट्री के वो हैं 1.17 बिलियन। ये अगस्त 2023 तक का डेटा है। इसमें वायरलेस और वायरलाइन सब्सक्राइबर्स दोनों को मिलाकर बताया गया है। जो भारत का टेलीकॉम सेक्टर है, ये अगर हम एफडीआई इनफ्लोज की बात करेंगे, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो आता है, इस टर्म में बात करेंगे तो चौथा सबसे बड़ा सेक्टर है। यहाँ पे बहुत सारा एफडीआई आता है दोस्तों। छः परसेंट एफ डी आई यहीं, मतलब छः परसेंट एफ डी आई का कॉन्ट्रीब्यूशन इसी सेक्टर से मिल रहा है। इतना ही नहीं, इंडिया की जो ओवरऑल ये टेली डेंसिटी है वो है 84.69% की। टेली डेंसिटी का मतलब होता है कि हर 100 में से कितने लोग टेलीफोन्स का यूज़ कर रहे हैं। तो एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है ये टेलीकॉम पेनिट्रेशन का, ठीक है। तो ये टेली डेंसिटी क्या है, आई होप आप इस बात को समझ गए होंगे। और उसके बाद यहाँ पे बताया ये भी जा रहा है कि आज के समय में जो लोगों का इंटरनेट यूजेज है वो बहुत ही तेज़ी से बढ़ चुका है। अगर आप देखोगे मार्च 2024 में पर सब्सक्राइबर के हिसाब से जो उनका मंथली डेटा कंजम्पशन था वो 60.66 एमबी था 2014 में, और आज मार्च 2023 में एवरेजली एक इंसान 17.36 जीबी यहाँ पर हर महीने डेटा कंज्यूम कर देता है, और ज़्यादा ही कंज्यूम कर रहा होगा। ये एवरेज डेटा है दोस्तों। ज़्यादातर लोगों को यहाँ पर जो एक जी बी, डेढ़ जी बी आजकल कम पड़ जा रही है, दो जी बी कम पड़ जा रही है, वो डेली के बेसिस पे उतना निपटा देते हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से देखेंगे तो बहुत से लोग और भी बहुत ज़्यादा इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, और जिन जिनको वो भी कम पड़ जाता है वो वाईफाई का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। <laughs> और आजकल तो वाईफाई बहुत कॉमन हो चुका है, और वो अनलिमिटेड इंटरनेट जो है ना वाईफाई का, वो एक अलग ही सेटिस्फैक्शन है कि यार मतलब यहाँ पे इसका यूजेज इतना है, उसका वो यूजेज इतना है। ना बात यहाँ पर यह है कि जो टेलीकॉम सेक्टर है इसकी जो स्टेटस है वो क्या है, वो मैंने आपको यहाँ पे पूरा का पूरा बता दिया, ठीक है। यह ध्यान रखना। बाकी आर्टिकल प्रेजेंट कर दिया गया है, सारे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट नोट्स वगैरह हैं ये सब कुछ यहाँ पे आप नोट डाउन करना चाहो कर सकते हो, बट ज़रूरत नहीं है। अब इसका सोल्यूशन आगे मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल के लिए सरकार ने और भी कई सारे इनिशिएटिव स्टार्ट कर रखे हैं हमारे इस टेलीकॉम सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए। वो कौन कौन से इनिशिएटिव हैं? सबसे पहला है पीएम वानी, यानी prime minister wifi access network interface. दूसरा है भारत नेट प्रोजेक्ट। तीसरा है production linked incentive scheme for manufacturing of telecom and network products, ठीक है। जो भी यहाँ पर टेलीकॉम से संबंधित जितने प्रोडक्ट्स हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए पीएलआई यानी कि कुछ इंसेंटिव्स वगैरह कंपनीज को प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फिर है भारत सिक्स जी अलायंस। तो ये कुछ गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स हमको नजर आते हैं। ठीक है, आगे आते हैं। अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर डेली बेसिस पे डेली करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी हमने यहाँ पर एक आर्टिकल डिस्कस किया टेलीकॉम बिल वाला, तो उसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपने लिखनी होंगी। आप लिखने बैठोगे बहुत समय लग जाएगा, बाकी की पढ़ाई कब करोगे। तो इस पूरे क्लास के जो भी ई नोट्स होते हैं, डिजिटल नोट्स होते हैं, वो आपको पीडीएफ के फॉर्म में इस ग्रुप में प्रोवाइड करवाए जाते हैं। वो पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है, प्लस ये पीडीएफ प्रिंटेबल फॉर्म में होता है, चाहो तो आप प्रिंट आउट वगैरह भी कर सकते हो। ठीक है, और ऐसा नहीं है कि अभी आज ज्वाइन करोगे तो आज से मिलेगा, आज ज्वाइन करोगे पुराने पीडीएफ्स भी मिलेंगे, जून से सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। सारा कंटेंट डेट वाइज पड़ा है। एक चीज़ ये भी होती है कि भाई आपको पीडीएफ मिलते हैं, आपको सिक्योर कहाँ पे करोगे, स्टोर करके कहाँ पे रखोगे, दिक्कत आती है स्टोरेज की, कोई ऐसी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। सीधा सीधा सारा ग्रुप कंटेंट में है, जब मन करे पीडीएफ डाउनलोड कर लो, डिलीट कर दो, आपका स्टोरेज वापस से खाली हो जाएगा। ठीक है, आपको करंट अफेयर के नोट्स की टेंशन नहीं लेनी है इस ग्रुप को ज्वाइन करके। और दूसरी तरफ इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो बहुत ही मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. जो अमाउंट आप इधर उधर खर्च कर देते होंगे, ये बेसिकली तब तक के लिए जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए, और सिलेक्शन हो भी जाए उसके बाद भी बाद भी आप इसको ज्वाइन करके रख सकते हो। तो इस ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं आप तो आप व्हाट्सएप पर जा सकते हैं, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group, इस प्रकार का कोई भी यहाँ पर मैसेज कर देना, तो वहाँ पे आपको पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा। और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। पूरे डेमो वीडियो को चेक करना कि मुझे एग्जैक्टली किस तरीके से फ़ायदे हो सकते हैं। आपको सेटिस्फैक्शन होता है, आप सेटिस्फाई होते हो तभी जाकर यहाँ पर उसको आप परचेज कर लेना। ठीक है, बाकी इसके जो बेनिफिट्स है वो अनलिमिटेड है और गारंटी है कुछ दिनों बाद ही यहाँ पर आप सोचोगे मेरा अमाउंट रिकवर हो चुका है और मुझे बेनिफिट्स अभी भी मिल रहे हैं। बाकी दोस्तों मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट होता है, हमेशा से हमने पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट रखा है, प्लीज़ आप उसको पहुंचा सकते हो। चलिए आगे आते हैं। आर्टिकल भले ही लंबा हो गया लेकिन इंपॉर्टेंट था। यहाँ पे ये वाला हमारा आर्टिकल आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर 16 पर प्रेजेंट है। जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको लिंक कर सकते हो। छः लोगों की जान जा चुकी है और हज़ार लोगों के अंदर में अभी यह कॉलरा का इन्फेक्शन नज़र आ रहा है। स्पेशली रोरकेला से एक कंडीशन निकल कर आई है जिस वजह से ये चर्चा में है, है ना, ओडिशा में है रोरकेला, तो वहाँ की इन कंडीशंस के बारे में बताया जा रहा है। ठीक है, और अभी इसको लेकर और प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं जिस वजह से चर्चा में है। तो एग्जामिनेशन में ये कभी नहीं पूछा जाएगा और ना आज तक पूछा गया है। हमेशा जब पूछा जाएगा तो इस आर्टिकल का बैकग्राउंड डेटा, तो आपने इस आर्टिकल को अपने सिलेबस से अगर लिंक करना है तो सिलेबस में हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने पढ़ना होगा यहाँ पे कॉलरा के बारे में कि आखिरकार कॉलरा क्या है, किस चीज़ की वजह से होता है, इसका ट्रीटमेंट क्या है, अभी तक का यहाँ पर पूरा जो डेटा है कॉलरा को लेकर वो क्या है। यही चीज़ें पूछी जा रही हैं, चाहे वो प्रीलिम्स हो चाहे वो मेंस हो।
चलो अब शुरुआत करते हैं। पहले जानते हैं कॉलरा के बारे में। तो कॉलरा दोस्तों एक वाटर बॉर्न डिजीज़ है, पानी से फैलने वाली बीमारी है। गंदे पानी की वजह से ज़्यादातर बीमारी होती है। गंदे पानी का आजकल आपको पता है कितना सारा पानी के अंदर पोल्यूशन है, गंदे पानी का कंज्यूम किया जा रहा है, है ना, बाकी यूज़ में लिया जा रहा है, तो उससे भी कॉलरा फैलता है। तो कॉलरा एक वाटर बॉर्न डिजीज़ है जो कि स्पेशली होती है एक बैक्टीरिया की वजह से। एक बैक्टीरिया जिसका नाम है विब्रियो कॉलरा, इसका स्ट्रेन जीरो वन है और दूसरा स्ट्रेन है zero one three nine. Zero one की वजह से सबसे ज़्यादा लोगों में कॉलरा फैलता है। स्ट्रेन जीरो वन जो है दोस्तों ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर है कॉलरा के आउटब्रेक के पीछे का, जबकि जीरो वन थ्री नाइन बहुत मुश्किल से ये केसेस आते हैं, या ज़्यादातर अगर आते भी हैं तो वो केवल एशिया में ही फैले रहते हैं। तो जो कॉलरा है एक एक्यूट डायरियल डिजीज़ है। यहाँ पर जो दस्त वगैरह हैं बहुत ज़्यादा होते हैं कि इंसान की जो इंटेस्टाइन है उसकी जो आंतें हैं उसके अंदर में इन्फेक्शंस फैल जाते हैं। और जो ये इन्फेक्शन है कभी-कभी बहुत हल्का होता है, अक्सर वैसे हल्का ही होता है, बिना लक्षण के दिखाई पड़ता है, लेकिन कभी-कभी यहाँ पर यही इन्फेक्शन इतना खतरनाक हो जाता है जिसकी वजह से जान चली जाती है। जैसे आपने ये केस देखा, जो छः लोगों की मृत्यु हुई है उनमें सीवर कंडीशन थी कॉलरा की, बाकी हज़ार लोगों में इन्फेक्शन है लेकिन वो सिम्टम्स जो लक्षण है वो कमज़ोर हैं। अब बाकी बात आती है सिम्टम्स की, लक्षण इसमें क्या देखने को मिलते हैं। एक वाटरी डायरिया होगा, दस्त होगी, वॉमिटिंग होगी, लेग क्रैम्प्स होंगे, ये इसके लक्षण हैं। ट्रांसमिशन की बात करेंगे तो एक व्यक्ति कहीं ना कहीं कॉलरा को फैला सकता है। कैसे? एक तो उसको गंदे पानी पीने की वजह से हो सकता है कॉलरा, या फिर कह सकते हो खाना खाया है, उस खाने के अंदर में कॉलरा वाला बैक्टीरिया प्रेजेंट है तो उसकी वजह से भी ये कॉलरा हो सकता है। और ये जो डिजीज़ है ये अपने एरिया में स्प्रेड हो सकती है तेज़ी से। मान लो एक ही पाइपलाइन का सब पानी पी रहे हैं, उस पाइपलाइन में कॉलरा प्रेजेंट है, गंदा पानी आ रहा है, तो उसकी वजह से यहाँ पे ढेर सारे लोगों को कॉलरा हो सकता है। फिर बात आती है वैक्सीन की, तो आज के समय पर तीन ऐसी वैक्सीन है जिसको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्वालिफाई कर रखा है। सबसे पहली वैक्सीन है ओरल कॉलरा वैक्सीन OCV, दूसरी है दुकोरल दुकोरल शैंकनॉल और तीसरी है एविकॉल प्लस। तो ये तीन वैक्सीन हमको देखने को मिलती हैं और अगर किसी व्यक्ति को कॉलरा है और वो वैक्सीन लेना चाहता है तो ये तीनों वैक्सीन की कम से कम दो दो डोजेस लेनी होंगी, तभी पूरा प्रोटेक्शन मिलेगा। मतलब इन तीनों वैक्सीन में से कोई भी एक वैक्सीन, ऑब्वियसली बात है, उसकी दो डोज लेनी होगी जिससे फुल प्रोटेक्शन मिल सकता है। अब हम ये देखते हैं कि दुनिया भर में और इंडिया में भी स्पेशली जो कॉलरा का ट्रेंड है वो कैसा रहा है, कहाँ कहाँ पर कॉलरा के केसेस सबसे ज़्यादा नजर आए हैं। जो ज़्यादातर कॉलरा के केसेस आपको दोस्तों देखने को मिलेंगे वो अफ्रीका से और एशिया से शुरू हो रहे हैं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा हैं। फिर यूरोप में भी ये फैलते हुए चले गए। अफ्रीका के अंदर 2022 में कॉलरा के केसेस सबसे ज़्यादा थे और 2021 के कंपैरिजन में भी 2022 में ज़्यादा थे। और मैं आपको बता दूं, हर एक कंट्री में बहुत सारे केसेस, बहुत सारी मृत्यु हो रही थी अफ्रीका के अंदर में कॉलरा की वजह से। और अभी धीरे धीरे यहाँ पे थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट होना चाहिए था, लेकिन वैसा इंप्रूवमेंट हमको देखने को मिला नहीं है। ठीक है, अब दोस्तों इंप्रूवमेंट कहीं पर हुआ तो किसी देश में ज़्यादा केसेस हो गए, किसी में कम हुए तो किसी में ज़्यादा हो गए, क्योंकि अफ्रीका के अंदर कई सारे देश हैं और डेथ नंबर्स यहाँ पर थोड़े बहुत इंक्रीज हुए। अगर आप देखोगे नाइजीरिया के अंदर में एक मैसिव कॉलरा आउटब्रेक आया था 2021 में, और यही सिमिलर पैटर्न हमको केसेस का नज़र आ रहा है एशिया के अंदर में भी, प्लस लेबनान, सीरिया, अफगानिस्तान सभी में कॉलरा की यही स्थिति है। तो कॉलरा से पीड़ित जब देशों की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर आता है नाइजीरिया, फिर है कैमरून, फिर है Congo, Democratic Republic of Congo, यह है कीनिया। ये कुछ अफ्रीकन कंट्रीज जहाँ पे सबसे ज़्यादा केसेस हैं। फिर पाकिस्तान में भी कॉलरा के केसेस बहुत हैं। फिर देन उसके बाद में थाईलैंड आता है। देन उसके बाद में यहाँ पर ये जो कंट्रीज़ आपको यूरोप की दिख रही हैं, ये इंपोर्टेड वाले केसेस हैं, सारा का सारा जो बीमारी वहाँ पे इंपोर्ट हुई है। ठीक है, आगे आते हैं। अब सवाल यहाँ पर यह है कि आखिरकार ये जो कॉलरा फैल रहा है इसको रोकने के कोई इनिशिएटिव है या नहीं, कैसे हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो दुनिया में कई सारे यहाँ पर इनिशिएटिव स्टार्ट करे गए हैं। पहले हम बात करते हैं ग्लोबल स्ट्रेटेजी की। दुनिया में एक रणनीति है कॉलरा को कंट्रोल करने की, कॉलरा को ख़त्म करने की। वो क्या है? एक ग्लोबल रोड मैप है 2030 तक का, जहाँ पे मेन टारगेट है कि कॉलरा से जो संबंधित डेथ है, जो मृत्यु है, उनको रिड्यूस करना है 90% तक। ऐसा यहाँ पर उन्होंने एक टारगेट लॉन्च किया था 2017 में कि 2030 तक 90% डेथ कम करनी है कॉलरा की। फिर एक और यहाँ पर इनिशिएटिव है, वो है global task force for cholera control. World Health Organization ने दोस्तों global task force for cholera control नाम का यहाँ पर जो बेसिकली ये पूरा मामला है, इसको बहुत ज़्यादा ताकत दी। ये बॉडी क्या कर रही है, लगातार क्या कर रही है, डब्ल्यू एच ओ को मजबूत कर रही है कि डब्ल्यू एच ओ काम करे कॉलरा को ख़त्म करने में। इसका मेन पर्पज़ यही है कि भाई लगातार जो रणनीतियां हैं जो कॉलरा को कंट्रोल कर सकती हैं उसको लागू किया जाए। तो इस तरीके से कॉलरा को कंट्रोल करने के ऊपर फोकस किया जा रहा है। अगले आर्टिकल पर आते हैं, one of the most important article आज के न्यूज़पेपर का। इसका इंपॉर्टेंस अभी आपको पता चल जाएगा। UPSC ने मेंस में क्वेश्चन पूछा हुआ है, प्रीलिम्स में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए यहाँ से। आर्टिकल छोटा सा है लेकिन छोटा पैकेट बड़ा धमाका है। पेज नंबर 17 पर जीएस पेपर नंबर 3 इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो वर्ल्ड बैंक ने दोस्तों एक टास्क फोर्स बना लिया है एमडीबी रिफॉर्म प्लान के लिए। एमडीबी का मतलब है मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स। जैसा आप कई सारी इंटरनेशनल बैंक देखते होंगे, एआईआईबी, ये सारी बैंक्स, ये सब मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स हैं। ये वो बैंक हैं जो कि दुनिया में गरीबी दूर करने के लिए, भुखमरी दूर करने के लिए काम करती हैं, लोन्स प्रोवाइड करवाती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए काम करती हैं। कई सारे देश इन बैंक्स का हिस्सा होता है। भारत भी कई सारे मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक का हिस्सा है। तो वर्ल्ड बैंक ने सेटअप किया है एक पूरी बॉडी जो कि क्या करेगी, जो ये देखेगी कि आखिरकार इन मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स में कमियां कहाँ कहाँ पर आ रही हैं और उन कमियों को कैसे सुधारा जा सकता है। स्पेशल फोकस इसी के ऊपर किया जाएगा, जिस वजह से ये न्यूज़ में है। आर्टिकल कदा भी इंपॉर्टेंट नहीं है, आपने एग्जामिनेशन के लिए कुछ ध्यान नहीं रखना है। अब जो शुरू कर रहा हूं दोस्तों, इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। इसको दिमाग में फिट कर लेना है जो यहाँ पर मैं अब आपको बताने वाला हूँ। तो मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स की जब रिफॉर्म्स की बात करते हैं, बदलाव की बात करते हैं, सुधार की बात करते हैं, तो क्या सुधार होने चाहिए आगे आपको बताऊंगा, कैसे होने चाहिए वो भी बताऊंगा, क्या चैलेंजेस है वो भी डिस्कस करेंगे, इंडिया का क्या रोल है यहाँ पर वो भी डिस्कस करेंगे। फिर आपको इसलिए भी अच्छे से सुनना है क्योंकि आज का मेंस का क्वेश्चन इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड है।
तो दोस्तों मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स हमारी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होती हैं। एक ऐसी बैंक होती है जिसका मेन काम क्या है, लोन प्रोवाइड करवाना या पैसों का सपोर्ट प्रोवाइड करवाना डेवलपिंग कंट्रीज़ को, जो देश अभी ग्रो कर रहा है धीरे धीरे, उसके इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट के लिए ये पैसा लोन के फॉर्म में प्रोवाइड करवाते हैं। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक में हमारा वर्ल्ड बैंक भी आ गया, एशियन डेवलपमेंट बैंक आ गया, अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक आ गया, इंटर अमेरिकन डेवलपमेंट बैंक आ गया, ऐसे वगैरह वगैरह और भी बहुत सारे बैंक्स हैं। ये सब मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स हैं। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स की बात करते हैं दोस्तों, तो इनका मेन पर्पस है लो इनकम और मिडिल इनकम कंट्रीज़ को सपोर्ट करना। कैसे? क्योंकि low income middle income countries में सबसे ज़्यादा गरीबी है, उसको कम करके यहाँ पर ही सपोर्ट करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करके सपोर्ट करेंगे, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन करके यहाँ पर ये सपोर्ट करेंगे। ये सब कैसे होगा? पैसा प्रोवाइड करवा कर। लेकिन हो क्या रहा है? हो एग्जैक्टली ये रहा है कि मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स खुद कई सारी चुनौतियों से गुजर रही हैं। खुद इनका जो परफॉर्मेंस है वो आज के समय पर बेकार हो चुका है, इनका इंपॉर्टेंस खत्म होता चले जा रहा है। इस वजह से हमें ज़रूरत है एक बहुत ही ज़्यादा मजबूत सुधार की, ताकि हम इन मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स की स्ट्रेंथ को बढ़ा सकें, इनका जो मेन काम है, जिस काम के लिए इनको बनाया गया था वो काम ये कर सकें। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ आ रही है। नाउ पहले हम ये समझेंगे आखिरकार इनमें सुधार की ज़रूरत क्यों पड़ गई, ऐसी क्या कमी आ गई इन बैंक्स में। तो पहला ऑप्शन, वो सॉरी पहला पॉइंट, पहला पॉइंट बोलता है कि आज के समय पर अगर आप इन बैंक्स को देखोगे दोस्तों, तो इनका काम करने का तरीका या इनके जो नियम कानून है वो बहुत पुराना है, क्योंकि सारी बैंक्स बहुत समय पहले, बहुत सालों पहले बनाई गई थी। तो इनके जो फ्रेमवर्क्स हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, बहुत पुराने हो चुके हैं, प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहे हैं। समय के साथ में चीज़ बदलती है तो अच्छा होता है। आप समय के साथ में अपडेट हो गए डे टू डे, तो आप समय के साथ अपडेट होने के साथ साथ आप दुनिया से लड़ सकोगे। लेकिन अगर आप पीछे चल रहे हो बहुत आगे, दुनिया आगे निकल रही है, तो फिर कोई चांस नहीं है। ऐसे ही यहाँ पर इन बैंक के साथ में हो रहा है। बैंक काफ़ी पीछे रह चुके हैं, इनके नियम कानून बहुत पीछे रह चुके हैं और समय बहुत आगे निकल चुका है। इतनी तेज़ी से बदलाव हुए हैं, पूरा डिजिटल इकोसिस्टम हो गया है, वो पूरा पेपर वर्क पे काम कर रहे हैं अभी भी। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं एक सबसे पहली ज़रूरत है। और अभी भी बोला यह जा रहा है कि आज के समय पर जो मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक कानून फॉलो कर रहे हैं वो कानून वर्ल्ड वॉर टू के समय पर बनाए गए थे, और आज समय इतना ज़्यादा कह सकते हो कि कंटेम्प्रेरी हो चुका है, मॉडर्न एरा हो चुका है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक बदलाव की ज़रूरत है। दूसरा यहाँ पर क्यों ज़रूरत है भाई, इनकी इंपॉर्टेंस को बढ़ाना, इनके परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ करना डेवलपिंग कंट्रीज़ में। तो आज के समय पर अगर आप इनकी काम करने की रणनीतियाँ देखोगे दोस्तों, इनका मॉडल्स देखोगे, तो वो मॉडल बहुत पुराना है। आज के समय की जो ज़रूरत है उसको पूरा नहीं कर रहा है ये मॉडल, ये डेवलपमेंट के ऊपर फोकस नहीं कर रहे हैं। जो रणनीतियाँ, जो मॉडल ये अपना के चल रहे हैं, ये कहीं ना कहीं मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स की ताकत नहीं होती है।
इनको अपने रिसोर्सेज को सही तरीके से यूज़ करना चाहिए। इनकी जो आज के समय पर नीतियां हैं, जो पॉलिसी हैं, वो भी बहुत कमज़ोर पड़ चुकी हैं। तो ये जो गैप्स हैं, चैलेंजेस हैं, इनको यहाँ पर टैकल करना ही होगा और इनको भरने के लिए यहाँ पे ज़रूरत है हमें इन मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स को मजबूत करने की। जो इनकी आज के समय पर रणनीतियाँ हैं वो कभी भी कोई नया इनोवेशन या टेक्नोलॉजी को सपोर्ट ही नहीं कर रही हैं, डेवलपमेंट वाले सोल्यूशन को सपोर्ट ही नहीं कर रही हैं। तो भाई फिर क्या है? तो आपने इन सब चीज़ों को बढ़ावा देना होगा। इनोवेशन टेक्नोलॉजी तो है आज के ज़माने में, और इन सब चीज़ों से पीछे रह चुके हैं ये बैंक। फिर एक और यहाँ पर अगर आप देखोगे ज़रूरत है वो है to improve their governance accountability. जो इनका गवर्नेंस स्ट्रक्चर है, काम करने का तरीका है, इनके कंट्रोल करने का तरीका है, वो आज के समय पर बहुत पुराना हो चुका है। ठीक है, ये एक ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। उसके बाद बोला जा रहा है इनका जो करंट स्ट्रक्चर है दोस्तों, ये कहीं ना कहीं आज के समय पर जो बदलती चीज़ें हैं उसके हिसाब से नहीं है, और करंट स्ट्रक्चर जो है वहाँ पे कोई पार्टिसिपेशन नहीं है। भाई ये बैंक किस लिए बनाए गए थे? डेवलपिंग कंट्री के लिए तो बनाए गए थे, low income middle income countries के लिए बनाए गए थे ताकि उनको सपोर्ट मिले। अब कभी भी ये डिसीजन लेते हैं तो उसमें उन कंपनी उन कंट्रीज का इन्वॉल्वमेंट ही नहीं होता। तो ये किस बात के लिए बैंक है? भाई जिसको प्रॉब्लम है उससे पूछोगे तो प्रॉब्लम क्या है, तभी तो आप उसका सोल्यूशन दोगे। आप अपने हिसाब से डिसाइड कर रहे हो, डेवलपिंग कंट्रीज को उसमें इन्वॉल्व ही नहीं कर रहे हो। तो ये जो आज का स्ट्रक्चर चल रहा है इन बैंक्स के अंदर में, यहाँ पर कोई भी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, कुछ भी पता ही नहीं चलता क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, कैसे यहाँ पे अपने आप में ये काम कर रहे हैं। तो इस वजह से भी सुधार की ज़रूरत है। समझ में आ गया कि ज़रूरत क्या है। अब दोस्तों पता है प्रॉब्लम ये भी है कि अगर हम सुधार करते हैं इसमें तो सुधार करने में भी चुनौतियां आ रही हैं, सुधार करना भी इतना आसान नहीं है। कहोगे ऐसा क्यों? पहली चीज़ भाई जितनी तेज़ी से दुनिया भर में चेंजेस हो रहे हैं और एक से एक बढ़कर चैलेंज क्रिएट हो रहे हैं, ये प्रॉब्लम हो रही है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक अगर आप देखोगे भाई तो इन्होंने कितने बड़े चैलेंज फेस करने पड़े हैं। पहला पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन आया, अलग अलग देशों में कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, लड़ाइयाँ चल रही हैं, अलग अलग देशों में बाउंड्री इश्यूज चल रहे हैं। तो भाई यहाँ पर इतने तेज़ी से जो चेंजेस हो रहे हैं कहीं ना कहीं वो कंट्रीज़ को अफेक्ट कर रही हैं, और उसकी वजह से भी दोस्तों यहाँ पर इन बैंक्स के अंदर में रिफॉर्म करना थोड़ा सा मुश्किल हो जा रहा है। क्यों भाई जब इतने सारे चेंजेस हो रहे हैं तो किस हिसाब से चेंज करें, किस हिसाब से यहाँ पे सोल्यूशंस को प्रोवाइड करवाएं, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। फिर है रिड्यूस कंस्ट्रेंट्स। ये जो बैंक्स आपको देखने को मिल रही हैं दोस्तों, ये आज के समय पर लोगों की डिमांड्स को पूरा नहीं कर पा रही हैं, क्योंकि इनका जो फंडिंग लेवल है वो खुद सफिशिएंट नहीं है। प्रॉपर फंडिंग इनके पास में भी नहीं है कि अगर ये डेवलपिंग कंट्री के चैलेंजेस को निपटा सकें, उसको पूरा कर सकें, तो उसके लिए पैसे की ज़रूरत है, है ना। क्लाइमेट चेंज से लड़ रही हैं कंट्रियाँ, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से लड़ रही हैं, तो वहाँ पे फंडिंग लेवल प्रोवाइड करवाना होगा। ये फंडिंग बहुत कम लेवल पर प्रोवाइड करवा रहे हैं, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज हमको नजर आएगा। फिर है मोबिलाइजिंग प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट, ये भी एक चैलेंज है। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक इतनी सारी चुनौतियां फेस कर रहे हैं कि जो इनके पास में प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट्स है दोस्तों, वो अलग अलग डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के ऊपर ये खर्च ही नहीं कर पा रहे हैं।
ठीक है, इनको ज़रूरत है कि यहाँ पर क्या क्या कर सकें, एक प्राइवेट कैपिटल को अट्रैक्ट कर सकें। ठीक है, अब कहने का मतलब यहाँ पर अगर आप ये देख पाओगे तो इनको कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्टर के साथ में एंगेज करना होगा, मिलना होगा। ठीक है, तो एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करो जिससे बहुत सारा प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इनके पास में आए, जिसका वो यूज़ कर सकें आगे। फिर एक और चैलेंज है addressing climate change. Multilateral development bank जो अगर आप देखोगे तो आज के समय पर इनका फोकस क्लाइमेट चेंज को लेकर नहीं है और दुनिया भर की कंट्रीज एक कॉमन प्रॉब्लम से गुजर रही हैं, वो है क्लाइमेट चेंज। लगातार टेम्परेचर का बढ़ते चले जाना, गर्मी का बढ़ते चले जाना, जिसके चक्कर में हमारे जो गोल्स हैं वो पूरे नहीं हो पा रहे हैं, डेवलपमेंट गोल्स पूरे नहीं हो पा रहे हैं। तो हमें ज़रूरत होगी कि क्लाइमेट से संबंधित जो पॉलिसीज़ हैं, नीतियाँ हैं, रणनीतियाँ हैं, प्रोजेक्ट्स हैं, वो सब लाने होंगे इसके अंदर में, तब जाके यहाँ पर हम एक सस्टेनेबल सोल्यूशन की तरफ देख सकते हैं। बात क्लियर हो गई। तो दोस्तों यहाँ पर चैलेंजेस क्या है रिफॉर्म करने में, ये भी डिस्कस कर लिया। अगर आप देखोगे तो इंडिया का क्या रोल है इन बैंक्स के अंदर में, ज़रा ये भी डिस्कस करेंगे, लेकिन ये थोड़ा सा रुक के बाद में डिस्कस करेंगे। पहले हम ये बात कर लेते हैं कि इन मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स का मेन जो रोल है गरीबी को कम करने में, असमानताओं को कम करने में, इनइक्वालिटी को कम करने में, वो कैसा रहा है। तो सबसे पहली चीज़, ये सभी बैंक क्या करती हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को सपोर्ट करती हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जिसमें सत्रह टोटल गोल हैं, जिनका मेन मकसद है गरीबी कम करना, हमारे प्लानिट को बचाना, शांति बना के रखना, है ना, ये सारा काम है इनका। और ये सारे गोल 2030 तक इन देशों को अचीव करने हैं। तो जो ये मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स हैं, ये हेल्प कर सकती हैं अलग अलग देशों की कि वो अपनी पॉलिसीज़, अपनी रणनीतियों को साथ में लेकर चलें और डेवलपमेंट गोल्स को यहाँ पर पूरा टारगेट बनाकर चलें, उसको अपनाना ही होगा, पहुँचना होगा वहाँ तक। तो ये एक बैंक क्या करते हैं, ये सपोर्ट कर सकते हैं जेंडर इक्वालिटी के मुद्दे को लेकर, ह्यूमन राइट्स के मुद्दे को लेकर यहाँ पर ये अपना सपोर्ट प्रोवाइड करवा सकते हैं। तो इनका एक इंपॉर्टेंट रोल होता है ये वाला, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल है। दूसरा जो रोल है इन बैंक का वो है provide concessional finance and grants, यानी कि जो लो इनकम कंट्रीज है जहाँ पर लोगों की आय अच्छी नहीं है, या फिर कोई ऐसी कॉन्फ्लिक्टेड स्टेट्स है जहाँ पर विवाद सबसे ज़्यादा हो रहा है, तो वो देश सबसे ज़्यादा चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं। वहाँ पे ग्रोथ बहुत कम है, उधार उनके ऊपर बहुत ज़्यादा है, उनकी संस्थाएं बहुत कमज़ोर हैं, वायलेंस हो रहा है, सोसाइटी में बहुत ज़्यादा वायलेंस हो रहा है, है ना, हिंसा हो रही है, इस चक्कर में डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। तो ऐसे देशों को प्रॉपर सपोर्ट करने का काम भी मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक का ही है। यही बैंक उनको लोन्स और ग्रांट सपोर्ट प्रोवाइड करवाते हैं ताकि वो जो देश है वो अपनी बेसिक नीड्स को पूरा कर सके, अपनी इकॉनमी को ट्रांसफॉर्म कर सके। तो यहाँ पर भी इनका एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। लेकिन क्या आज के समय पर ये बैंक इस तरीके से काम कर पा रही हैं? नहीं कर पा रही हैं, वही यहाँ पे राइटर बोलते हैं।
फिर एक और चीज़ यहाँ पे उन्होंने बताई है, promotive inclusive growth and shared prosperity. जो मिडिल इनकम कंट्रीज हैं आज के समय पर, अगर आप देखोगे ऐसे बहुत सारे देश हैं, उनको लगातार प्रोग्रेस करना है, आगे बढ़ने के लिए उनको गरीबी कम करनी होगी, ठीक है, असमानता है जो इनइक्वालिटी है वो कम करनी होगी, लेकिन अभी भी ऐसा नहीं है, पॉवर्टी वहाँ पर है, इनइक्वालिटीज़ भी हैं। तो ये जो बैंक हैं ये इन चैलेंजेस को एड्रेस करती हैं, ठीक है, कैसे? यहाँ पे उस कंट्री को अलग अलग मामले में सपोर्ट करके उसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाकर वहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। ये बैंक क्या करेंगे, वहाँ पर proper quality of education, health, social protection, infrastructure को लेकर काम करती हैं। तो इन बैंक का मेन काम यही है, बड़े बड़े जो मुद्दे हैं उनको यहाँ पर टैकल करना, लेकिन ये भी आज के समय पर इस तरीके से काम नहीं कर पा रहे हैं। तो ये इनका रोल हो गया। यही राइटर बोलते हैं इनका रोल क्या है, इनका काम क्या है, लेकिन आज के समय पर इनकी स्थिति क्या है और इस वजह से हमें एक सुधार की आवश्यकता है। अब जैसे मैंने बोला था ये वाला पॉइंट मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो इंडिया और इन मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स का आपस में संबंध क्या है ये भी जान लेते हैं, क्योंकि हम UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो भारत के पर्सपेक्टिव से भी आपसे कुछ चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो इंडिया आज के समय पर ग्लोबल साउथ का एक पार्टनर और एक लीडर के तौर पर दिखाई पड़ रहा है। ग्लोबल साउथ को रिप्रेजेंट कर रहा है पूरे दुनिया में भारत। तो इंडिया का भी रोल यहाँ पर यह है कि हम क्या करें, इन मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स के जो रिफॉर्म्स हैं, जो इसके अंदर में सुधार करने की बात है, यहाँ पर अपना भी इन्वॉल्वमेंट दिखाएं। और इंडिया हमेशा से ही दोस्तों इन बैंक के अंदर में बोरोवर, यानी कि उनसे हमने पैसे पर लिए भी हैं और इनसे बेनिफिट्स वगैरह भी उठाए हैं। अगर आप देखोगे स्पेशली वर्ल्ड बैंक ग्रुप की बात करें या एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करेंगे तो भारत ने इन बैंकों से बहुत सारा लोन उठाया है और उन लोन को अलग अलग संस्थाओं में, अलग अलग सेक्टर में इन्वेस्ट किया है, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, हेल्थ हो, एजुकेशन हो, एग्रीकल्चर हो। तो केवल लिया ही नहीं है हम लोगों ने, इंडिया ने बहुत सारा पैसा कॉन्ट्रीब्यूट भी किया है मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स के अंदर में। तो इंडिया ने यहाँ पे लगातार एक कैपिटल प्रोवाइड करवाई है इन इंस्टीट्यूशंस को सपोर्ट करने के लिए, ताकि वो इंस्टीट्यूशन सही से काम कर सकें। इंडिया ने यहाँ पर इन बैंक के जो गवर्नेंस और डिसीजन मेकिंग के प्रोसेस होते हैं उसमें भी भाग लिया है। वहाँ पर डिसीजन मेकिंग में इंडिया को भी इन्वॉल्व किया गया है। तो भारत के लिए इम्प्लीकेशन क्या है ये मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया है, और इंडिया का क्या रोल है इन बैंक्स को लेकर वो हमने समझा। नाउ आते हैं हम लोग मेंस के क्वेश्चन की तरफ। आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है दोस्तों? क्वेश्चन है, what are the main opportunities and challenges for multilateral development banks to mobilise resource of a country and partnership for development finance and assistance. समझ गए होंगे भाई, जो ये मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स हैं इनके पास में क्या मेन अवसर हैं और क्या मेन चुनौतियां हैं, जिसके बेसिस पर जो प्रॉपर रिसोर्सेज हैं एक पर्टिकुलर कंट्री के, है ना, उसको यहाँ पर ये सही से यूज़ नहीं कर पा रहे। इनका जो मेन काम है किस चीज़ को लेकर फाइनेंस और सपोर्ट प्रोवाइड करवाना, उस चीज़ में यहाँ पर इनका क्या, इनके पास में क्या अवसर है और क्या चैलेंजेस है वो आपने समझाना है।
एक बार हिंदी में रीड कर देता हूँ ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट भी इसको अच्छे से समझ सकें और एक बढ़िया सा आंसर लिख सकें। ढाई सौ शब्दों में वैसे ही आंसर लिखना है। किसी देश के संसाधनों को जुटाने और विकास, वित्त और सहायता के लिए साझेदारी के लिए बहुपक्षीय विकास बैंकों के लिए मुख्य अवसर और चुनौतियां क्या हैं, यह आपने बताना है ढाई सौ शब्दों में। और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर सबमिट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आंसर्स को सबमिट करने के साथ साथ एक छोटा सा काम और करना है। एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो पूरा का पूरा ग्रुप काम कर रहा है। चलिए आते हैं अगले आर्टिकल पर। अब आपने आज न्यूज़पेपर देखा होगा तो आप कहोगे टेलीकॉम बिल तो आपने पढ़ा दिया, आपको क्रिमिनल बिल भी पढ़ाना चाहिए था। तो लोकसभा ने यहाँ पर एक बिल पास कर दिया है जहाँ पे अंग्रेजों के ज़माने के जो क्रिमिनल लॉज थे दोस्तों उसको रिप्लेस किया जाएगा। आपने सुना होगा जो हमारे पुराने कानून है, ओल्ड ओल्ड लॉ की बात करते हैं तो हमारे पास में इंडियन पिनल कोड है, आईपीसी है 1860 का, ये अंग्रेज लेकर आए थे, आज भी हम इस आईपीसी का यूज़ कर रहे हैं। फिर हमारे पास में इंडियन एविडेंस एक्ट है और ये है 1872 का, आज भी हम इसका यूज़ कर रहे हैं। फिर है CrPC code of criminal procedure, तो दोस्तों ये 1898 का। ये सारे के सारे लॉज बहुत पुराने हैं। अंग्रेज़ यहाँ पर ये सारे के सारे कानून लेकर आए, इंडिया आज़ाद हो चुका है। ये बात यहाँ पर हमारे होम मिनिस्टर बोलते हैं और इनका कहना यह है हम इन तीनों के तीनों लॉज को रिप्लेस करने वाले हैं और अंग्रेज़ों के जो भी यहाँ पर ये इनके इम्प्रीमेंट इम्प्रिंट्स हैं, जो भी अंग्रेज़ अपनी छाप छोड़ के गए, ये सब खत्म करने वाले हैं। और इसके बजाय एक इंडियन लॉ आएगा, यानी कि इंडियन पिनल कोड की जगह ये जो बिल है जो अभी लोकसभा से पास हुआ है, तो इंडियन पिनल कोड की जगह इस बिल में बोला जा रहा है एक नया बिल होगा, वो होगा बी एन एस एस, मतलब भारतीय न्याय संहिता बिल। इंडियन एविडेंस एक्ट की जगह होगा भारतीय साक्ष्य सेकेंड बिल बी एस एस। फिर कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर की जगह होगा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बिल। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर ये प्योर इंडियन लॉज आएंगे ब्रिटिश वाले लॉज को ख़त्म करके। अब इन लॉज में क्या होगा, ये बिल अभी लोकसभा से पास हुआ है, इसको बाकी पास होने दो, डिस्कशंस होंगे, डोंट वरी। लेकिन आपने पढ़ना है तो 12 अगस्त का वीडियो प्लीज़ ओपन कीजिए। कुछ नहीं करना आपने, मैं आपको बता रहा हूँ। यूट्यूब पर आपने ये वीडियो देख लिया है तो फटाफट जाओ और सेक्शन में जो सर्च वाला सेक्शन है वहाँ पे लिखो 12 अगस्त 2023 The Hindu by Deepak Yadav. आपको थंबनेल भी इसी टॉपिक पर मिलेगा और थंबनेल के साथ साथ दोस्तों वहाँ पे पूरा एक डिस्कशन कर रखा है डिटेल से। मैंने पहला ही आर्टिकल ये डिस्कस किया तो आपने ज़्यादा खोजने खाजने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारी चीज़ें आसान हैं।
वीडियो ओपन करो, आपको तुरंत वो आर्टिकल मिल जाएगा। उस आर्टिकल को अच्छे से पढ़कर यहाँ पे इसको देख सकते हो। बाकी अभी इसको आगे पास होने दो, बाकी और डिस्कशंस होंगे, डोंट वरी। अभी एक्ट नहीं बना, अभी केवल लोकसभा से पास हुआ है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं और अपने डिस्कशन को समाप्त करते हैं, क्योंकि आज के हमारे बाकी एडिटोरियल वगैरह में कुछ ज़्यादा खास चीज़ें इंपॉर्टेंट है नहीं जो एग्जाम में आपको हेल्प कर सके। एग्जाम के लिए यही केवल इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए बाकी यहाँ पे समाप्त करते हैं वीडियो को। हमारा जो अच्छा एक चीज़ और यार, अभी ना मैं क्वेश्चन ऐड नहीं कर पा रहा हूँ, मेरी हेल्थ यार तीन दिन से सही नहीं है, अभी भी यहाँ पर हेडेक है बहुत ज़्यादा, लेकिन वीडियो कंटिन्यू करना था, इंपॉर्टेंट चीज़ें थी इस वजह से। तो अभी एक दो दिन रुक जाओ, मैं आपको बताता हूँ कि मैं क्या करने वाला हूँ, ठीक है। फिलहाल डिस्कशन चलते रहेंगे, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो मिलती रहेंगी, छूटेंगी नहीं। तो ये क्वेश्चन ये था कि बताओ कौन सा ऐसा देश है जिससे भारत ने Barak anti missile defence system को परचेज किया। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए इसराइल, ध्यान रखना, ठीक है। तो दोस्तों इसके साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।